Guys, UDISE plus 2024-25 session के लिए UDISE के Student module के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट आया है। पहले आपने UDISE plus पर स्कूल के क्रेडेंशियल से लॉगिन कर लेना है, स्कूल के यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको Student module का डैशबोर्ड ओपन होगा। तो गाइज़ यहाँ पर एक साइड पे आपको academic year 2023-24 दिखा रहा है, जो कि हमारा प्रीवियस सेशन था, और दूसरी दूसरी साइड पे अटेंशन करके एक वार्निंग मैसेज यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो मैसेज को हम पढ़ लेते हैं, जो भी वार्निंग मैसेज इन्होंने दिया है। Please avoid performing any student related task for the academic year 2024-25 in the student database management system. ये वार्निंग मैसेज बोल रहा है कि आपने 2024-25 सेशन के लिए student डेटाबेस या Student module के अंदर किसी भी किस्म का data entry का काम नहीं करना है, या कोई भी student का जो student रिलेटेड टास्क है, चाहे किसी की क्लास को प्रमोट करना हो, चाहे progression का हो, चाहे ड्रॉप बॉक्स का हो, चाहे इंपोर्ट का हो, तो आपने कोई भी student रिलेटेड टास्क परफॉर्म नहीं करना 2024-25 सेशन के लिए। वो इसलिए नहीं करना है, making changes or updates could lead to issue issues with 2023-24 data. यानी कि अगर आप 2024-25 के सेशन में कोई भी student रिलेटेड टास्क परफॉर्म करोगे तो उसका रिजल्ट क्या होगा कि आपका 23-24 का जो डेटा है वो ख़राब हो सकता है, ठीक है ना। क्योंकि UDISE हर सेशन के लिए जो भी एग्जैक्ट डेटा है वो कलेक्ट करता है student का क्लास वाइज। तो ये आपने क्यों परफॉर्म नहीं करना है, इसकी ज़रूरत क्या, मतलब इसको परफॉर्म करने के लिए UDISE मना क्यों कर रहा है? मना इसलिए कर रहा है क्योंकि अगर आप 2024-25 सेशन के लिए आप अभी से student को प्रमोट कर दोगे या नए student ऐड कर दोगे या कुछ भी कर दोगे, तो आपका जो पिछले साल का डेटा है, क्योंकि वो अभी UDISE के डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर पूरी तरह से उसका जो progression एक्टिविटी का जो मॉड्यूल है वो अभी फाइनलाइज्ड नहीं हुआ है। तो जब तक दो हज़ार तेईस चौबीस का डेटा फाइनलाइज्ड ना हो तब तक आपने 24-25 की एंट्रीज नहीं करनी है। तो गाइज यहाँ पर नीचे आपको एक और नोटिफिकेशन दिया गया है, you will receive notification from your respective state once the 2024-25 activities are officially active. यानी कि हम आपको नोटिफाई कर देंगे, आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपके स्टेट जो नोडल ऑफिसर्स हैं या स्टेट टीम जो UDISE को लीड कर रही है उनकी तरफ से आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा जब 2024-25 का जो डेटा है वो एक्टिव होगा या 2024-25 का Student module जब एक्टिव होगा तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो तब तक के लिए आपने कोई भी 2024-25 सेशन के लिए किसी भी किस्म की कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करनी है। तो यहाँ पर अभी अभी तक के लिए जो 24-25 सेशन का जो भी यहाँ पर बटन है वो अभी तक के लिए डिसेबल है। तो आप जो भी अगर करना चाहते हो तो 2023-24 में कर सकते हो। 23-24 का आपको डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, उसमें जितनी भी आपके स्कूल की स्ट्रेंथ होगी, ठीक है ना, क्लास वाइज, ठीक है, जो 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 भी मॉड्यूल होगा वो सारे का सारा यहाँ पे शो हो जाएगा। तो अभी तक के लिए आप 23-24 के जो रिकॉर्ड हैं उनके साथ आप अपडेशन कर सकते हो, लेकिन 24-25 के लिए अभी आप कुछ नहीं कर सकते। तो आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा। कितने टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा? जब तक 2023-24 का जो सेशन का जो डेटा है वो UDISE के डेटाबेस में फाइनलाइज्ड ना हो, तब तक के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। तो गाइस जब भी 24-25 सेशन का Student module UDISE पर एक्टिव होगा तो हम आपको नोटिफाई कर देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.